Hello students, welcome again to the Nimbus online platform. I hope कि आप सब ठीक ठाक हैं। और इस पार्ट में हम जो है Medieval History का हमारा नेक्स्ट पार्ट जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। और इससे पहले के पार्ट में हमने डिस्कस किया था टर्किश इन्वेजन, और उस टर्किश इन्वेजन में हमने बात की थी किस तरह से अल्पतगीन जो होते हैं वो वहाँ से उनका एडवेंचर मेन स्टार्ट होता है, और उसके बाद अल्पतगीन के बाद सुबुतगीन किसमें पहली बार इंडियन टेरिटरी पे अटैक होते हैं। उसके बाद हमने महमूद ऑफ गजनी के बारे में बात की थी, और महमूद ऑफ गजनी किस तरह से जो है बहुत सारी हिंदू टेरिटरी पे इन्वेड करता है, प्लंडर करता है। और हिमा, यहाँ पे हिमाचल के रीजन का अकाउंट हमें मिलता है कि वो कांगड़ा फोर्ट और बज्रेश्वरी टेम्पल ऑफ कांगड़ा जो है वो उन पे भी इन्वेजन करता है, इन्वेड करता है। सो, इस तरह का हमें अकाउंट मिलता है। और बाकी हमने उसके बाद डिस्कस किया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट हमने जो डिस्कस किए थे। और उसके बाद हमने ये डिस्कस किया था कि किस तरह से फर्दर जो है लगभग सौ सालों तक जो है वो अगर हम बात करते हैं वन जीरो सिक्सटी से की बात की तो लगभग सौ सालों तक किसी तरह का हमें जो है वो आ, कोई फर्दर फॉरेन एग्रेशन जो है वो कांगड़ा के कुछ रूरल हैं और हिंदू कुछ किंगडम्स हैं वो नहीं फेस करते हैं फॉरेन एग्रेशन। और उसके बाद फिर मोहम्मद गौरी के अटैक होते हैं, हमने डिस्कस किया था इसके बारे में। और किस तरह से फिर आगे स्लेव डायनेस्टी स्टार्ट होती है और खिलजी डायनेस्टी स्टार्ट होती है। पर लेकिन इन डायनेस्टी में आ, हम कहते हैं कि स्लेव डायनेस्टी और खिलजी डायनेस्टी में हमें हिमाचल के रीजन का कुछ इतना अकाउंट नहीं मिलता है, शायद उन, उन्होंने जो है वो इतना ध्यान नहीं दिया होगा हिमाचल के उस रीजन पे। सो इस तरह से हमने डिस्कस किया था। आज के इस पार्ट में हम बात करेंगे तुगलक, तुगलक डायनेस्टी के बारे में बात करेंगे कि किस तरह से तुगलक डायनेस्टी के समय पे किन हिमाचल के रीजन का हमें अकाउंट मिलता है और हिमाचल के रूलर का अकाउंट मिलता है, और तैमूर लंग के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले वरना सेम थिंग, अगर आपने Nimbus Academy एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किया तो डाउनलोड कर लीजिए, और रिस्पेक्टिव फेसबुक टेलीग्राम पे हमें आप फॉलो कर सकते हैं, और किस तरह का डाउट इंक्वायरी तो हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। हमारी Test Series भी आप अवेल कर सकते हैं रिस्पेक्टिव वेबसाइट पे जाके और नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन लिंक पे जाके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले बात करते हैं तुगलक डायनेस्टी एंड कांगड़ा। देखिए कांगड़ा की मैं इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि कांगड़ा के जो रूलर्स हैं वो बहुत ब्रेव रहे हैं और इसलिए उनका नाम जो है वो हिस्ट्री में आता है। और वो कौन से कांगड़ा के रूलर हैं उनके बारे में बात करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं अगर तुगलकों की बात करूँ तो ये इनका रेंज जो है वो तेरह सौ बीस एडी के आसपास स्टार्ट होता है, ये आप ध्यान रखेंगे। और गजी मलिक जो है वो थ्रोन को एज्यूम करते हैं और अपने आप को टाइटल देते हैं गियासुद्दीन तुगलक का, ये आप ध्यान रखेंगे। और उसके बाद थर्टीन ट्वेंटी वन के आसपास ये अपने बेटे को भेजते हैं उलू खान को रेस्ट ऑफ हिंदू टेरिटरीज को कंकर करने के लिए, प्लंडर करने के लिए। और बाद में ये उलू खान जो है वो अपने फादर की डेथ कर, अपने फादर की जो है वो अपने फादर का मर्डर करता है और उसके बाद जो है अपने आप को टाइटल देता है मोहम्मद बिन तुगलक। ऐसा भी हमें अकाउंट मिलता है कि अपने फादर की जो है वो अपने फादर का मर्डर करता है एंड लेटर ऑन जो है वो ही known to be as a Mohammad bin Tughlaq. और बहुत ही हिंदू बहुत ही हिंदू टेरिटरीज को ये इन्वेट करता है। और उसके बाद कहते हैं कि आ, मतलब ऐसा माना जाता है, हालाँकि हमें इतना अकाउंट रेलिवेंट अकाउंट नहीं मिलता है कि इसने ऐसा किया था, हमें ऐसा लेकिन फिर भी माना जाता है कि इसने भी कांगड़ा हिल्स पे इन्वेजन किए थे और कांगड़ा फोर्ट को भी सब्जुगेट किया था। और ये जो पीरियड था वो थर्टीन थर्टी सेवन एडी ऐसा कहते हैं, लेकिन ये आप ध्यान रखेंगे because examination point of part से इंपॉर्टेंट है। थर्टीन थर्टी सेवन के समय पे पृथ्वी चंद जो थे वो कांगड़ा के रूलर थे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। तो किसी तरह का अकाउंट इस पार्ट का, जो मोहम्मद बिन तुगलक के ये जो अकाउंट है कि इसने भी कांगड़ा हिल्स पे इन्वेड किया था और कांगड़ा फोर्ट को सब्जुगेट किया था, इसका अकाउंट हमें जो इस जो मेन लिटरेचर है तारीख़ फरिश्ता एंड तारीख़ फिरोज शाही, इनमें नहीं मिलता है। देखिए इनके बारे में मैंने बात की थी पहले कि तारीख़ फरिश्ता ये और तारीख़ फिरोज शाही इंपॉर्टेंट लिटरेचर है तुगलक, अगर मैं तुगलक की हम बात करते हैं, और तारीख़ फरिश्ता फरिश्ता ने लिखी है, तारीख़ फिरोज शाही जियाउद्दीन जियाउद्दीन बरानी ने लिखी है। सो, इस पार्ट का जो है हमें अकाउंट नहीं मिलता है इन पर्टिकुलर लिटरेचर में। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए और ये एक पिक्चर है तुगलक डायनेस्टी के इसमें कि हम अगर हम बात करें तो इस तरह से जो था ये एक्सपेंशन थी। अगर थर्टीन ट्वेंटी वन से थर्टीन नाइन्टी एट की हम बात करते हैं तो इस तरह से जो था ये इनका साम्राज्य जो है फैला हुआ था तुगलकों का। और ये इनकी जो फेमस सिटीज़ आप देख सकते हैं, लाहौर, ये ये आपके पास जो है यहाँ पे आगरा, अहमदाबाद, दौलताबाद, ये सब जो थे इन्होंने कंकर कर लिए थे तुगलकों ने। सो चलिए आगे बात करते हैं। देखिए नेक्स्ट जो रूलर, फेमस रूलर जो तुगलकों के जो जाने जाते हैं उनका नाम है फिरोज शाह तुगलक। और फिरोज शाह तुगलक के समय की अगर हम बात करें तो कांगड़ा की हिस्ट्री का बहुत पता चलता है। अगर लिटरेचरों की बात करें तारीख़ फरिश्ता और फिरोज शाही, तो फिरोज शाह तुगलक के समय की हम बात करें तो हमें बहुत अकाउंट मिलता है। देखिए कहते हैं कि फिरोज शाह तुगलक ने कंकर कर लिया था कांगड़ा फोर्ट को, एक तरह से सब्जुगेट कर लिया था और कांगड़ा जो था ट्रिब्यूटरी बन गया था। और उसमें पे कांगड़ा के रूलर थे वो रूपचंद थे। ये आप ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये कब की बात है? थर्टीन सिक्सटी फाइव एडी की बात है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन उठने के बहुत चांसेस हैं। तो आगे हम अगर बात करें रूपचंद की, देखिए रूपचंद कहते हैं रूपचंद जो था वो बहुत ब्रेव था और बहुत ब्रेव कांगड़ा का रूलर था और इसने प्लेन्स में अपनी एक्सपीडिशन की थी और प्लेन्स में बहुत सी एरिया प्लंडर किए थे और दिल्ली के गेट तक ये पहुँच गया था प्लंडर करता करता। मतलब आप देखिए कि उसमें पे दिल्ली का सुल्तान होते हुए भी इसने जो है वो इतनी हिम्मत रखी थी कि इसने प्लेन्स के कुछ एरियाज को तो प्लंडर किया था। तो और यही वो इंसिडेंट था, यही वो टाइम था, इसी समय पे जो है वो ये जो है वो फिरोज शाह तुगलक के माइंड में आते हैं रूपचंद, और इनको जो है वो मिलने की का, काफ़ी जो है वो उत्तेजना जो है वो जागती है कि कौन है वो जिसने जो है वो मेरे होते हुए जो है वो इस तरह से प्लेन्स में जो है इन्वेड इन्वेजन जो है वो किए हैं।
तो उसके बाद फिर ये कांगड़ा को जो है वो सब्जुगेट करते हैं और रूपचंद के साथ जो है वो एक तरह का आप कह सकते हैं कि कन्फ्लिक्ट में आते हैं। और रूपचंद तो आप कह सकते हैं कि फिरोज शाह तुगलक दिल्ली का सुल्तान था, तो इनके आगे नहीं कुछ कर पाते हैं, तो ये सरेंडर कर देते हैं एक तरह से, और ये जो है वो ट्रिब्यूट जो है उसके बाद फिर पे करना स्टार्ट कर देते हैं फिरोज शाह तुगलक को। तो इस तरह का हमें अकाउंट, कुछ अकाउंट मिलता है। और उसके बाद अकॉर्डिंग टू फरिश्ता, फरिश्ता क्या कहता है कि नगरकोट का नाम चेंज कर दिया गया था मोहम्मदाबाद। ये भी आप ध्यान रखेंगे कि ये किस लिटरेचर में ये बात हुई है, क्वेश्चन आ सकता है कि किस लिटरेचर में जो है मोहम्मदाबाद नाम कर दिया गया था नगरकोट का, तो वो फरिश्ता, तारीख फरिश्ता में इस, इस चीज़ का हमें जो है वो अकाउंट मिलता है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। और कहते हैं और इम्पोर्टेंट चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो अकाउंट हमें मिलता है कि ज्वालामुखी टेम्पल में जो लाइब्रेरी थी, कहते हैं वहाँ पे एक लाइब्रेरी थी ज्वालामुखी टेम्पल में हिंदू बुक्स की, लगभग तेरह सौ वॉल्यूम थे, उसमें से एक बुक को पर्शियन भाषा में जो है ट्रांसलेट किया जाता है, करवाया जाता है फिरोज शाह तुगलक के द्वारा, ठीक है। और ये जो बुक जिसे ट्रांसलेट किया जाता है वो डील करती है फिलोसफी, एस्ट्रोलॉजी एंड डिवाइनेशन, ये भी ध्यान रखेंगे आप। और उस डॉक्यूमेंट को टाइटल दिया जाता है दलाइल फिरोज शाही, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। और जो ट्रांसलेट करता है उसका नाम है इजुद्दीन खालिद खानी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके भी अपने ध्यान रखना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है फिरोज शाह तुगलक से, ठीक है, इनका आपने स्पेसिफिकली ध्यान रखना है। देखिए रूपचंद की डेथ हो जाती है थर्टीन सेवेंटी फाइव एटी के आसपास, और इन्हें सक्सीड किया जाता है भाई संगाड़ा चंद। और कहते हैं कि संगाड़ा चंद के समय पे नसीरुद्दीन जो बेटे होते हैं फिरोज शाह तुगलक, वो शेल्टर लेते हैं कांगड़ा में अराउंड थर्टीन एटीन नाइन नाइन्टी के आसपास, क्योंकि नसीरुद्दीन को शेल्टर इसलिए लेना पड़ता है क्योंकि उसके कुछ रिलेटिव होते हैं वो उनको जो है वो थ्रोन से हटा देते हैं, इसलिए उनको शेल्टर लेना पड़ता है। पर लेटर ऑन ये दोबारा से जो है वो दिल्ली के थ्रोन पे बैठते हैं नसीरुद्दीन, और अपने आप को नाम देते हैं मोहम्मद तुगलक, ऐसा हमें अकाउंट मिलता है। तो इन सब बातों का आपने यहाँ से ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करते हैं, तैमूर की इन्वेजन की बात कर लेते हैं। तैमूर, अगर हम इन्वेजन की बात करें, आपको पता था जैसे कि महमूद ऑफ गजनी था, ये भी, इसने भी बहुत सारे एरिया प्लंडर किए थे, लेकिन यहाँ पे एस्टेब्लिश नहीं किया था। तैमूर भी आया, इसने भी बहुत सारे एरिया प्लंडर किए। जब तुगलक डाउनफॉल में था, जब तुगलक जो था एक तरह से अब वीक पड़ गया था, तब तैमूर ने इन्वेड किया। और ये आपका जो तुर्क मंगोल कंकरर था, जैसे तुगलक जो थे वो, तुगलक जो थे वो तुर्किक ओरिजिन के थे, ये तुर्क और मंगोल दोनों का जो था वो ओरिजिन का था। और he is suppose to be found of Timur dynasty, ठीक है। आगे बात करें कितना साम्राज्य इनका फैला था, कैसे कितना एरिया जो था तैमूर के अंडर आता था। और ये कहते हैं ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर थे बाबर के, great great grandfather of Babur. इसने इंडिया पे अटैक किए थर्टीन नाइनटी एट एडी, ये, ये टाइम पीरियड जो आपने ध्यान रखना है, ये ईयर थर्टीन नाइनटी एट एडी। और उस समय पे रेन था जो मेन दिल्ली का सुल्तान था मोहम्मद नसीरुद्दीन तुगलक, तो बहुत ही वीक था उस समय पे ये एम्पायर, इसलिए जो है इसने इन्वेट किया। और कांगड़ा के रूलर मेघचंद, इनका भी आप ध्यान रखेंगे, इनका भी आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, मेघचंद इंपॉर्टेंट है। देखिए हमने, हमने इस वीडियो में तीन कांगड़ा के मेन रूलर का नाम पढ़ा है। देखिए पृथ्वीचंद, पृथ्वीचंद और उसके बाद रूपचंद और मेघचंद। तो इनका आपने ध्यान रखना है, यहाँ से इस पार्ट से, इन सेक्शन से आपने इन मेन तीन रूलर का ध्यान रखना है, किस किस मैप पे ये एक्टिव थे, इनका भी आपने ध्यान रखना है। थोड़ा सा समय लगेगा आपको इन सब चीज़ों को रिमाइंड करने का, लेकिन ये याद हो जाएंगे। और देखिए मुलफज़ तैमूरी में हमें एक और अकाउंट मिलता है कि तैमूर ने अपने इन्वेजन किए थे और शिवालिक वाले कुछ रीजन में, उसमें क्यारदून वैली को प्लंडर किया था और कुछ शिवालिक स्टेट्स को अपनी रिटर्न जर्नी में, जब वो बहुत से एरिया को, भारत के एरिया को प्लंडर कर चुका था, तो उसमें रिटर्न जर्नी में इसने 1399 के आसपास जो है, अ, कुछ एरियाज जो है वो शिवालिक के कंकर मतलब प्लंडर किए थे। और कहते हैं कि हिंडूर के राजा आलमचंद का नाम आता है कि उन्होंने अच्छे से जान लिया था तैमूर के बारे में कि तैमूर कितना पावरफुल है, और कि उससे पहले कि वो उसके एरिया में प्लंडर करे, हिंडूर को प्लंडर करे, तो वो पहले ही बहुत सी जितनी वो सर्विसेज दे सकता था वो उतनी सर्विसेज वो प्रोवाइड करता है, जो भी ट्रिब्यूट पे कर सकता था वो ट्रिब्यूट पे करता है। तो पहले ही अप्रोच कर लेता है तैमूर को ताकि वो प्लंडर ना करे। तो बहुत सी है, आप कह सकते हैं कि हैवी ट्रिब्यूट पे करता है या और भी जो किस तरह की सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करवाता है तैमूर को। और इस तरह से जो है आलमचंद का नाम आता है कि उसका जो किंगडम है वो बच जाता है। तो ये भी है। और क्योंकि वो जो एरिया शिवालिक के प्लेन एरिया से बहुत लगते लगते वाले एरियाज थे, तो, आ, वही जो थे वो तैमूर के जो है उस चपेट में आने थे, लेकिन, आ, इसमें हिंडूर जो है बच जाता है और लेकिन क्यारदून वैली जो है वो पूरी तरह से प्लंडर होती है। इनका आपने ध्यान रखना है। और रतन चंद का नाम भी आता है, ये इसका स्पेसिफिकली नाम तो हमें किंगडम का पता नहीं चलता है किस किंगडम के रूलर थे। और रतन चंद का नाम भी आता है, ये भी, आ, कहते हैं कि ये रूलर थे around the Sirmaur hills. So Sirmaur की बात नहीं करेंगे, लेकिन सिरमौर हिल्स के अराउंड हम बात कर सकते हैं कि ये भी कहीं ना कहीं एक्टिव थे। तो इन सब बातों का आपने क-, क-, जो है ध्यान रखना है तैमूर, अगर हम तैमूर की बात करते हैं, तैमूर इन्वेजन की बात करते हैं। और मेघचंद, जबकि हिमाचल की बात करते हैं, मेघचंद यहाँ से क्वेश्चन उठने के चांसेस हैं कि कांगड़ा का रूलर कौन था, और आलमचंद ऑफ हिंडूर, इनका अपने स्पेसिफिकली ध्यान रखना है। और बाकी आप ये देख सकते हैं, देखिए किस तरह से जो था वो ये सारे एरियाज आप देख सकते हैं यहाँ पे जो शेडेड एरियाज हैं, ये तैमूर यहाँ पे इन सब जगहों पे तैमूर ने इन्वेड किया था, दिल्ली, आगरा, ये सारे के सारे एरियाज, जैसे मोहम्मद ऑफ गजनवी ने भी किए थे, तो बहुत सारी वेल्थ ये भी लूट के गया था तैमूर, तैमूर लंग। और ये 1398 के आसपास की बात है, जैसे कि आपको पिक्चर में दिख रहा है। और इस तरह से जो था, हम कहते हैं कि तैमूर का जो एम्पायर था वो इस, जो ग्रीन वाला एरिया आप देख रहे हैं, ये तैमूर, तैमूरिड एम्पायर था, तो इसमें ये भी था। सो, आज के इस वीडियो में हम इतना ही कवर करेंगे और नेक्स्ट के पार्ट में हम मुगल एंड हिल स्टेट्स के बारे में बात करेंगे कि मुगलों का हिमाचल के साथ किस तरह से कनेक्शन रहता है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में जो है, नेक्स्ट वीडियो में जो है वो कवर करेंगे। सो, अगर किसी तरह का डाउट है आपको लगता है तो आप कमेंट, कमेंट सेक्शन में बताइए। और till then thank you so much, take care, thank you.